मेरे प्यारे बच्चों, मेरे चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने PHYSICAL FEATURES OF INDIA का पार्ट वन को पढ़ा, जिसमें हम लोगों ने इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन को देखा और समझा और साथ में टेक्टोनिक प्लेट्स के जो मूवमेंट होता है उसके टाइप्स को भी सीखा। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कैसे भारत का हिमालयन माउंटेन्स और NORTHERN PLAINS का फॉर्मेशन हुआ। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक। बच्चों, आज आप लोगों को वर्ल्ड मैप में जिस प्रकार सेवन कॉन्टिनेंट्स अलग-अलग जगह पर दिख रहे हैं, हजारों करोड़ों साल पहले ये ऐसा नहीं थे। पहले सारे सेवन कॉन्टिनेंट्स एक ही जगह पर थे, जिसे एंशिएंट सुपर कॉन्टिनेंट पेंजिया कहा जाता है। इसके मुख्य दो हिस्से थे, इसके नॉर्दर्न पार्ट को अंगारा लैंड और इसके साउदर्न पार्ट को गोंडवाना लैंड कहा जाता है। आज हमारा पेनिनसुलर इंडिया इसी गोंडवाना लैंड का एक पार्ट है। इस गोंडवाना लैंड में हमारा आज का India, Australia, South Africa, South America और एंटार्क्टिका आता है और ये सभी एक ही लैंड मास थे। कॉन्वेक्शनल करेंट्स के कारण ये गोंडवाना लैंड भी दो भागों में बट गया और इसके इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट अलग हो गया और नॉर्थ की तरफ ड्रिफ्ट करने लगा। यह गोंडवाना लैंड ड्रिफ्ट करता हुआ नॉर्थ की तरफ बढ़ा और अपने से बहुत बड़े यूरेशियन प्लेट से कोलाइड कर गया, मतलब टकरा गया। इन दोनों के कोलाइड होने से जियोसिंक्लाइन बना, जिसे कि टेथिस कहते हैं। बच्चों, जियोसिंक्लाइन का मतलब अर्थ क्रस्ट में एक बहुत बड़ा डिप्रेशन होता है, यानी कि बहुत बड़ा गड्ढा बन गया। मतलब आप सरल भाषा में कहते हैं कि दो प्लेट के टकराने से वहाँ पर एक बहुत बड़ा गड्ढा बन गया। इसी गड्ढे में यानी कि जियोसिंक्लाइन में सेडिमेंट्री रॉक्स डिपॉजिट होने लगे, जो डिपॉजिट होते होते हिमालय और वेस्टर्न एशिया का माउंटेन सिस्टम बन गया। इस प्रकार टेथिस सी में से हिमालय उभर कर बन गया। हमारा पेनिनसुलर प्लेटू का नॉर्दर्न फ्लैंक यानी कि नॉर्दर्न हिस्सा में परिवर्तन आया और एक बहुत बड़ा बेसिन बन गया। फिर बहुत लंबा समय बीतता गया और नदियों द्वारा एलोवियल सेडिमेंट्स इन बेसिन्स में डिपॉजिट होने लगे और एक एक्सटेंसिव एलुवियल डिपॉजिट्स से NORTHERN PLAINS OF INDIA बन गया। इस तरह से एक तरफ हमारे देश का पेनिनसुलर प्लेटू अर्थ का सबसे एंशिएंट लैंड मासेस में से एक है, तो दूसरी तरफ हिमालय और NORTHERN PLAINS सबसे नए लैंडफॉर्म्स हैं जिनका फॉर्मेशन अभी भी नहीं रुका है। शायद इसीलिए हिमालय को यूथफुल टोपोग्राफी या यंग माउंटेन्स बोला जाता है। इसे हिंदी में नवीन वलित पर्वत बोलते हैं, क्योंकि गोंडवाना लैंड का यूरेशियन प्लेट्स की तरफ ड्रिफ्ट होना अभी भी नहीं रुका है। इसीलिए जियोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से हिमालयन माउंटेन एक अनस्टेबल जोन है, तो वहीं पेनिनसुलर प्लेटू एक स्टेबल जोन है। आज इसी हिमालय में हाई पीक्स, हैं, डीप वैलीज हैं और तेज बहने वाली नदियां हैं। इस हिमालय के नीचे NORTHERN PLAINS हैं जो कि एलोवियल डिपॉजिट से बना है। NORTHERN PLAINS के नीचे यानी साउथ में पेनिनसुलर प्लेटूज हैं जिनमें जेंटली राइजिंग हिल्स हैं यानी कि छोटे-छोटे हिल्स हैं और चौड़ा घाटियां हैं और चौड़ी घाटियां हैं। ठीक है बच्चों, अगले वीडियो में हम लोग major physiographic divisions of India के बारे में पढ़ेंगे और हिमालयन माउंटेन्स को और डिटेल में पढ़ेंगे। यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। यदि मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आया तो आप इसे लाइक कर सकते हैं या अनलाइक कर सकते हैं। और आप यदि मुझे मेरे सोशल मीडिया पर फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप मुझे वहां भी फॉलो कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही। Thank you.